Hello friends, welcome to my channel usefulinfo. आज मैं आपके लिए वजन बढ़ाने, weight gain और anemia खून की कमी से संबंधित वीडियो लेकर आई हूँ। मैं आपको इसमें यही बताऊंगी कि अगर आप अच्छी diet ले रहे हैं फिर भी आपका वजन नहीं बढ़ रहा है या आपको कुछ भी खाया पिया नहीं लगता तो आप क्या करें जिससे आपको फ़ायदा हो। पहले मैं आपको यह बता देती हूँ कि वजन कैसे बढ़ाना, I mean weight gain कैसे हो सकता है। नारियल शरीर को मोटा करता है और दिमाग की कमजोरी भी दूर करता है। नारियल आप उन बच्चों को भी दे सकते हैं जिन्हें दिमाग की बीमारी होती है। अनार खून बनाता है, इससे त्वचा भी चिकनी होती है, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, शरीर को मोटा करता है। गाजर का रस पीते रहने से मोटापा बढ़ता है। छुआरा खून बनाता है, शरीर को मोटा करता है। दूध में दो छुआरे उबालकर खाने से शरीर शक्ति आती है और मांस बढ़ता है। अगर बच्चों को मोटा करने के लिए देना है तो छुआरा दूध में भिगो दें, जब फूल जाए तो पीसकर छानकर पिलाएं। मटर खाने से खून और मांस बढ़कर शरीर मोटा होता है। जिन्हें प्रोटीन की कमी होती है उन्हें 250 ग्राम मटर के दाने कच्चे खाने चाहिए। मूंगफली खाने से दूध, बादाम और घी तीनों की कमी पूरी हो जाती है। मूंगफली को गरीबों की कस्तूरी कहा जाता है। थोड़ी मात्रा में रोज मूंगफली खाने से मोटापा बढ़ता है, यह पाचन शक्ति भी बढ़ाती है। छिलके वाली उड़द की दाल खाने से मांस बढ़ता है। दाल में हींग का छौंक अवश्य लगाएं। पांच बादाम की गिरी रोज रात को भिगोकर अगले दिन सुबह छीलकर पीस लें या किसी पर घिस लें और अमूल मक्खन व मिश्री के साथ मिलाकर लें। दो मिनट बाद दूध पिएं। छह महीने में मोटे हो जाओगे और दिमाग भी तेज होगा। अगर छोटे बच्चों को देना है तो सिर्फ एक बादाम की गिरी का प्रयोग करें, इससे उनकी भूख भी बढ़ेगी। मोटापा बढ़ाने के लिए शहद रोज दूध में मिलाकर पिएं, इससे शक्ति भी बढ़ती है। दो मुट्ठी जौ पानी में बारह घंटे भिगोएं, फिर चारपाई पर कपड़े पर फैलाकर कुछ शुष्क कर लें। इन्हें कूट कर इनका छिलका तुरंत उतार दें। बची हुई जौ की गुल्ली से दूध में खीर बनाकर खाएं। कुछ ही सप्ताह में दुबले पतले व्यक्ति मोटे हो जाते हैं। यह नुस्खा मैंने श्री पुरुषोत्तमानंद जी महाराज के घरेलू नुस्खों से लिया है। हमारे शरीर की कोशिकाएं पानी में इस तरह से फूलती हैं जिस तरह पानी में चने या चावल। पतला होने पर पानी में पानी युक्त चीजें अधिक खानी चाहिए। रोज रात के समय ग्यारह मुनक्का खाकर ऊपर से पानी पीकर सो जाएं। एक महीने में कमजोरी दूर होकर शक्ति व वजन दोनों में वृद्धि होगी। दूध के साथ मुनक्का को पकाकर मक्खन व शहद मिलाकर खाने से भी वजन बड़ी तेजी से बढ़ता है। दो केला खाकर ऊपर से दूध पिएं। तीन महीने तक ऐसा करने से मोटे हो जाएंगे। भुने हुए चने भी आप थोड़ी-थोड़ी मात्रा में रोज खा सकते हैं, ये भी शरीर को मोटा करता है। अगर आपको ये सब खाने से भी फर्क नहीं लगता तो आप अपनी थायराइड की जांच कराएं, अपने फैमिली डॉक्टर से कंसल्ट करें या डॉक्टर सुरेश क्रॉनिक डिसीज के सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में डॉक्टर कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया है, आप चाहें तो डॉक्टर सुरेश से भी कंसल्ट कर सकते हैं। अब मैं आपको यह बता देती हूँ कि अगर आपको anemia है, हीमोग्लोबिन डाउन है, शरीर में कमजोरी महसूस होती है, चक्कर आते हों तो इन उपायों का आज ही शुरू कर दें, अपने आप को fit रखें। खून की कमी में आधा कप आंवले के रस में दो चम्मच शहद, थोड़ा सा पानी मिलाकर पीने से लाभ होता है। खून की कमी में फालसा खाएं, चुकंदर खाएं या इसका रस भी पी सकते हैं। आधे गिलास पालक के रस में दो चम्मच शहद मिलाकर 50 दिन तक पिएं। शरीर में इससे खून की वृद्धि होगी। जिन्हें खून की कमी हो उनको प्याज का रस या कच्चा प्याज खाकर खून बढ़ा सकते हैं, क्योंकि प्याज में आयरन काफ़ी मात्रा में होता है। प्याज में विटामिन सी, गंधक, तांबे जैसे खनिज भी होते हैं। ये पाचन अंगों को शक्ति देता है और शारीरिक शक्ति बढ़ाता है। एक दिन में तीन बार शहद लेने से भी खून की कमी दूर होती है। शहद आप झंडू कंपनी का ही इस्तेमाल करें, चाहे बिल्कुल ना पिएं, यह आपको नुकसान पहुंचाती है। अगर पीनी है तो कम पिएं। यदि खून की कमी से आंखों की रोशनी जा रही हो तो सजन की पत्तियों की सब्जी खानी चाहिए। अब मैं आपको यह बता देती हूँ कि अगर यह सब उपाय करके भी आपका वजन नहीं बढ़ रहा है तो उसका कारण क्या हो सकता है। स्ट्रेस, चिंता, या आप सारा दिन सोचते रहते हो, डिप्रेशन या किसी बात का आपको सदमा हो, पाचन शक्ति खराब हो, आपका हार्ट प्रॉपर वर्क ना कर रहा हो, आपको या आपके परिवार में किसी को कोई पुरानी बीमारी हो तो आप इसके लिए पहले बीमारी का इलाज कराएं। आप डॉक्टर सुरेश से भी कंसल्ट कर सकते हैं, वो पुरानी और बिगड़ी बीमारी के सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं। आपसे मैं ज़रूर कहना चाहूँगी कि आप अपनी सेहत के बारे में अच्छे से जानते हैं, जो आपको नुकसान देता है वह उपाय बिल्कुल ना करें। अगर आपकी पाचन शक्ति ठीक नहीं है तो आप मेरे चैनल पर पहले पाचन शक्ति को स्ट्रॉन्ग करने वाली वीडियो देख सकते हैं। वीडियो का टाइटल पाचन शक्ति को बढ़ाने के लिए उपाय, डाइजेस्टिव सिस्टम प्रॉब्लम है। डाइट शुरू करने से आ, पहले आप इस वीडियो को एक बार ज़रूर देखें। मोटे होने के लिए या हेल्थ के लिए किसी भी प्रकार के पाउडर का प्रयोग ना करें। ऐसे क्वेश्चन बिल्कुल ना करें कि मेरे दोस्त को फ़ायदा हुआ तो मुझे भी होगा। सबकी इम्यूनिटी और सबकी बॉडी अलग-अलग होती है। घरेलू तरीके आपको नुकसान नहीं पहुंचाते, इनमें कोई साइड इफेक्ट नहीं है। शत प्रतिशत ये आपको फ़ायदा ही करेंगे। अगर बच्चों को मोटा करने के लिए डाइट शुरू करते हैं तो मैंने जो मैनेजर में बताया है आप उसकी आधी मात्रा का प्रयोग करें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है, मेरी बताई इन्फो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thanks for watching, take care.